नमस्कार आप देख लें नेख्सनेर स्पीर्चूल आपके साथ मैं हुडीना जोतिष आस्त्रव में ग्रहों का व्यक्ति के जीवन गेहरा असर बढ़ता है अगर ग्रहों के स्तिती नहीं है तो व्यक्ति को जीवन में कई समस्यों का सामना करना पड़ता है वहीं अगर ग्रह शुब हो तो व्यक्ति खूब राज करता है अगर किसी व्यक्ति कॉंडली में ग्रहों के स्थिती खराब हो तो उसे रतन जोतिश का सहारा लेना चाहिए रतन जोतिश में हर एक ग्रहक से जुड़े रतन होती हैं जिनको धारन करके ग्रहों के अर्शुप्रभाव को कम किया जाता है उसी तरह जिस वेक्ति के कुणली में सूरे की स्थिती खराब हो या और सूरे की स्थिती से वेक्ति के जीवन में परिशानिया आ रही हो तो संस्टोन धारन करने की सला दी जाती है आये जानते हैं कैसे धारन करे संस्टोन और क्या है इसके धारन करने के फायदे सूरज की तरह ही संस्टोन भी पीले रंका होता है इसे माने किया उपरतन माना जाता है जिस किसी वेक्ति को जीवन में यैश, उनती, मानसमन की चाहत होती है वह ये रतेन धारंड कर सकता है वहीं इसे धारंड करने से सुरीदेग की करपा भी अपर बनी रहती है रतेन शास्त्र के अनुसार जिर लोगों के कुण्ली में शूरे कीस्तिती खराब है कड़ी मेहनत के बाद भी जिसे सफलता नहीं मिल रही हो मान हानी हो रही हो व्यक्ति जोतिश की सलाव पर संस्टोन धारण कर सकता है इसे धारण करने से कुल्ली में सूरे किस्तिती मजबूत होती है साती जीवन में आ रही बाधाय भी दूर हो जाती है व्यक्ति तरक्की करने लगता है उसे मान प्रतिस्टा बढ़ती है इसके लावा संस्टोन धारण करने से दाम पते जीवन भी सुख में होता है व्यक्ति का स्वास्त भी अच्छा रहता है और घर में खुशी आती हैं संस्टोन सिंग तुला मीन राशी वाले लोग धारण कर सकते हैं हाला कि से अगर आपको हमारी जानकर एच्छी लगी हो तो कमेंट करकर जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और हमारे आने वाले वीजियो इसके ब्डेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें